लोग कहते हैं कि खाली हाथ आये थे, खाली हाथ जाओगे, गलग बोलते हैं। लोग भले खाली हाथ आते हैं, लेकिन जब जाते हैं तो आपने साथ कुछ संसकार, कुछ यादे छोड़ जाते हैं। एपीजी अब्दुल कलाम खाली हाथ तो आये थे, क्या खाली हाथ गया है, हमारे जितने देश के लोग हैं, उन देश वासियों के लिए एक प्रेणा के सुरोत बन गया है, लेकिन अगर आप खाली हाथ आते हैं और खाली हाथ चले जाते हैं, तो आपका पूरुस योनी में जनम लेने का कोई अर्थ ही नहीं बना, अपनी मंजिल को भुला कर जिया, तो क्या जिया, है दम तुझ में तो उसे पा कर दिखा, लिख दे, खून से अपने काम्याबी की कहानी, और बोल उस किसमत को, कि है दम तो मिठा के दिखा, इसलिए कभी किसमत को मतकोसिएगा, कुछ करेगा तो हम आएंगे, जबकि लोग गलती करते हैं, लोग कहते हैं कि पैसा आएगा तब हम कुछ करेंगे, ऐसा नहीं है, पैसा करता है कि तु मुझे आज बचा ले, मैं ख़ल तुझे बचा लूँगा, पैसा बेसक भगवान नहीं है और ना ये आपके साथ ऊपर त दुख की बात ये है कि समय बहुत कम है, लेकिन सुख की बात ये है कि अब ही भी समय है, लेकिन समय के पास इतना समय नहीं है कि आपको दुबारा समय देगा, वक्त नहीं लगाईए आपको ये निधारित करने में कि क्या करना है, वरना वक्त निधारित कर देगा आपका क् आपने अंदर से आंकार बिल्कुल निकाल दीजेगा, आंकार बहुत ही खराब चीज है, कहते हैं कि आंकार में इंसान को इंसान नहीं दिखता, अच्छत पे चुड़ जाओ तो खुद का मकान नहीं दिखता, आंकार नहीं करना चाहिए, छत को बहुत गुरूर था छत होने क एक मंजील और बनी और छत फर्स हो गया, अंकार कभी नहीं कीजेगा, तूफान जादे होती है, तो कस्ती डूब जाती है, और घमंड जादे हो जाती है, तो हस्ती डूब जाती है, जिस दिन आपको घमंड होने लगे ना अपने आपके उपर कि हम बहुत बड़े हो गए ह हम बहुत पढ़ली हैं, हम बहुत सक्सेस्फूल मैं होगी हम बहुत बड़े बीजनस मैं हम बहुत जिस दिन आपको घमंड हो गया ना उस दिन आप समसान घाट में जाके दिखेगा आपसे नायाब लोग आपसे अच्छे अच्छे लोग वहां खाग बन गए दुनिया में कि सिसे जलन नहीं रखनी चाहिए, थे माचीज जो होता है दूसरे को जला देता है, लेकिन कभी माचीज को देखेए वो खुद को भी जला लेता है अगर आप दूसरे की बुराई करेंगे दूसरे के पीछे रहेंगे तो इसमें आपका लॉस होगा और अगर आपकी कोई बुराई कर रहा है तो आपको खुश होना चाहिए कि वह कि आप आगे बढ़ रहा है बुराई उसी क्या लोग करते हैं जो आगे बढ़ रहा होता है जो पहले गिरा हुआ है उसकी लोग क्या बुराई करेंगा और जब भी आपकी कोई बुराई करें तो आप उसे सहज सुईकार करें और आप उसे प्रूव मत किजिए कि हम ये नहीं है हम लोग गलती क्या करते हैं? स्टूडेंट लोग की प्रूव करने लगते हैं नहीं आपको अपने आपको इंप्रूव करना है अगर कोई गलती हो गई है, आपको कोई बुराई कर रहा है तो आप उसको सहस्विकार कीजिए जिस दिन आपके अंदर अपनी दुराई सुनने की छंता आ गई, यकीन मानिए आप सफलता के दहलीच पर अपनी पहली कदम रख दियें उसी दिन लोहा जो होता है उसे कोई नहीं तो सकता है, लेकिन उसी लोहे के अंदर का जो जंग लग जाता है धीरे धीरे दीमक की तरह उस लोहे को ख़दरते जाता है, इसलिए अपने अंदर आंकार को मतलाने दिजेगा, लोग कहते हैं कि अंकार दुरा है, जीवन में हम जो अनुभो किये हैं आंकार से भी खराब चीज होता है गुसा देखिускे अंकार उत्पन ही नहीं होगा जब तक आपको गुसा नहीं आए आप ऐसे नॉर्मल बैटे हैं और आप किसी सबbn सो कहऀए profit कि तुम्हारी क्या often जब तक आपको गुस्सा ना है, तो अहंकार एक पेड है और गुस्सा उस पेड का जड़ है, इसलिए गुस्सा जिस दिन आया, उस दिन आप बरबाद हो जाएंगे, किसी भी व्यक्ती को बरबाद कराने के लिए सब से जरूरी गुस्सा दिलाना, आपको पता है, लोहार जो और एक मामुली हथाड़े के चोट से लोहा मुड़ जाता है तो जिस दिन आपको गुस्ता आ गया समझेए कि आप अपनी ताकत खो रहे हैं दीआ, सफलता, औ सफलता में थोड़ा सा कांतर है सफलता आपका परीचे दुनिया के सामने कराएगी और औ सफलता दुनिया का परीचे आप से करा देगी इसलिए सफल जरूर होई है देखिए 97% लोग जो है न वो ठक के किसी काम को छोड़ देते हैं और जिंदगी भर उन 3% लोगों के लिए काम करने लगते हैं जो कभी भी हार नहीं मानते हैं मेहनत बता देता है कि परिणाम कैसे मिलेगा वरना परिणाम तो बताता ही है कि आपका मेहनत कैसा था कुछ लोगों को लगता है कि उनके पिता जी बहुत पहुँच वाले हैं दादा जी बहुत पहुँच वाले हैं उनकी बदालत हमें कोई काम मिल जागा कोई जॉब मिल जागा तो कोई यह बहुत बड़ी बात नहीं है पहचान से मिला काम बहुत देर तक नहीं रहती है लेकिन काम से मिलने वाली पहचान आजीवन रहती है कई लगे कमेंट करेंगी ज़र आप पंका क्यों नहीं लगा लेते हैं आपको पसीना होता है हम क्या बोले आप लोगों जो पानी से नहाएगा वो अपना लिबास बदलेगा जो पसीने से नहाएगा एक दिन इतिहास बदलेगा एक दिन हम सब लोग मिलकर अपने हिंदस्तान की इतिहास को बदलेंगे फिर से इसे हम सोनी की चड़िया बनाएंगे और आप निरंतर मेहनत करते रहिए दूसरे का देख कर नकल नहीं कीजिए सिड़िया उन्हें मुबारखों जीने छट तक जाना है आपकी मंजिल आसमान है, रास्ता आपको खुद बनाना है अपनी मंजिल को भुला कर जिया तो क्या जिया है दम तुझ में तो उसे पा कर दिखा लिख दे खून से अपनी काम्याबी की कहनी और बोल उस किसमत को है दम तो मिटा की दिखा लास्त में आप सबसे हम यही कहना चाहेंगे कि जहां तेरी याब ना आए वो तनहाई किस काम की बिगर रिष्टे ना बना दे वो खुदाई किस काम की बेसक हमें जाना है अपनी मंजिल तर लेकिन जहां से अपने ना दिखाई दे वो उचाही किस काम की आप सब लोग का बहुत बहुत धन्यवाद मिलेगे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जहें